हे दोस्तों, how are you? Fine. Okay, तो पिछले लेक्चर में हमने देखा था concave और convex mirror में जो इमेजेस फॉर्म होती है वो किस तरीके से होती है। आज हम यहां पे पढ़ेंगे कि what are the uses of concave mirror and convex mirror. तो यहां पे देखिए, ये सारे हैं uses of concave mirror. First जो यूज है वो है torch, searchlight और व्हीकल। तो concave mirror कहां पे यूज होता है? तो torch, searchlights और हेडलाइट, इन तीनों में concave mirror use होता है। अच्छा, ये किस तरीके से यूज होता है? तो देखिए, आ, जो torch या तो फिर searchlight या तो फिर, अ, हेडलाइट होगा, वो उसका शेप कुछ इस तरीके का होता है और यहां पे हम फिट करते हैं जनरली हमारा जो लाइट है उसको यहां पे फिट करते हैं, ठीक है, इस तरीके से लाइट फिट होता है। अब इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो लाइट है ये फॉरवर्ड में तो कुछ इस तरीके से आएगा, यहां से जो लाइट निकलेगा, लेकिन पीछे जो लाइट जाएगा वो कुछ इस तरीके से जाएगा, ठीक है। अब ये जो लाइट है जब इस पे फॉल करेगा तो हमें पता है कि जैसे कि हमने देखा था कि, अ, अगर पैरेलल रेज है तो वो कहां से पास होते हैं, तो वो सारे के सारे फोकस से पास होते हैं, ठीक है, फोकस से पास होते हैं। अगर पैरेलल रेज इंसिडेंट करते हैं किसी भी मिरर पे तो वो पास होते हैं फोकस से। सिमिलरली अगर फोकस से लाइट निकल रहा होगा तो वो लाइट जब इस मिरर पे जाएगा, ये मिरर की तरह काम करता है, लाइट का जो इंटरनल सरफेस है मिरर की तरह काम करता है, तो ये सारा जो लाइट है ये क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। All rays will become parallel to each other. और इसकी वजह से क्या होता होगा कि हमें एक पैरेलल बीम मिलेगा, पैरेलल बीम मिलेगा। तो जो ये लाइट, जो वेस्ट होने वाला लाइट था वो हमारा अभी पैरेलल बीम बन के निकलेगा और हमें वो यूज में आएगा। तो ये है यूज concave mirror का, किसमें, torch, searchlight और headlights में। अब इसको और कहां पे यूज करते हैं हम concave mirror को, तो जैसे मैंने ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर में हमें हमारे बताया था कि जो शेविंग mirrors होते हैं उसमें जनरली मेंस इसको यूज करते हैं। अब शेविंग मिरर में उसको कैसे यूज करते हैं, तो हमने देखा था, क्या देखा था हमने कि अगर कोई concave mirror है तो concave mirror में हमने देखा कि जो फोकल पॉइंट है, ये अगर फोकल पॉइंट है तो फोकस के पहले अगर इमेज, अगर ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो उसकी इमेज रियल बनती है और मैग्नीफाइड या तो फिर डिमिनिश बनेगी। लेकिन जब आप इस ऑब्जेक्ट को फोकस के आगे रखते हो, यानी यहां पे फोकस और पोल के बीच में रखते हो, तो उसकी जो इमेज है वो मिरर के बिहाइंड बनती है, मैग्नीफाइड इमेज बनती है। और कैसी बनती है, virtual image बनती है, वर्चुअल एंड मैग्नीफाइड। अब अच्छा, virtual image क्या होती है, तो हमने हमारे फर्स्ट लेक्चर में देखा था कि जो virtual image होती है वो हमें सिर्फ दिखती है, उसको हम स्क्रीन पे नहीं ले सकते, यानी मिरर में वो इमेज हमें दिखती है, ठीक है, लेकिन हम उसको स्क्रीन पे नहीं ले सकते। तो ये virtual image. अब, अब क्या होगा कि अगर कोई बंदा, अ, शेविंग कर रहा है तो उसके हाथ में ये concave mirror है, तो वो क्या करेगा, अपना जो फेस है उसको वो इस फोकल पॉइंट से आगे रखेगा पोल की तरफ, यानी पास में रखेगा। तो जब वो पास में ऐसे पकड़ेगा तो उसको उसका जो, अ, अ, फेस का जो पार्ट है वो each and every part he is able to see in that mirror. तो वो मैग्नीफाइड इमेज दिखाएगा, यानी अगर कहीं पे कटा है तो उसका भी एक मैग्नीफाइड इमेज वो उस mirror में दिखाएगा। तो ये यूज है शेविंग mirror में, ठीक है। अब और एक यूज है dentist. dentist लोग भी concave mirror को यूज करते हैं। कैसे यूज करते हैं वो, तो देखते हैं कैसे वो यूज करते हैं। तो dentist के पास अगर आप गए होगे तो आपको समझ में आएगा कि सपोज, अ, ये कोई बंदा है, ठीक है, और ये गया है डॉक्टर के पास और इसके दांतों में दर्द है सपोज, तो ये है उसका मुंह है ये, ठीक है, आप अभी समझ लेना थोड़ी सी ड्राइंग <laughs> ठीक है। तो <laughs> ये उसके मुंह में अगर सपोज जो दांत है वो उसको उसने कीड़ उसको लगी हुई है, है ना, तो अगर खराब हो गया है तो वो dentist क्या करेगा, dentist के पास कुछ इस तरीके का एक mirror होता है, ठीक है, concave mirror, ऐसा ये इससे लगा होगा, ये वाला होता है आपका concave mirror. तो ऐसा concave mirror ये जो dentist है वो क्या करेगा, उसके मुंह में इंसर्ट करेगा और जो कीड़ है, कीड़ जहां पे भी होगी उस टीथ को, पर्टिकुलर उस टीथ को वो देख पाएगा यहां से, ठीक है। यानी ये जो dentist है वो क्या करेगा, concave mirror का यूज करके वो, वो जो टीथ है उसको क्योर करने की कोशिश करेगा। तो इस तरीके से dentist लोग उसको यूज करते हैं। आ, लास्ट का जो इसका यूज है वो है सोलर फर्नेस। अच्छा, अब सोलर फर्नेस में इसको कैसे यूज करते हैं, सोलर फर्नेस होगा या तो फिर solar cooker होगा, इसमें इसको कैसे यूज करते हैं तो देखिए, आ, क्या होता है कि ऊपर ऐसे एक mirror लगा होता है, solar cooker, cooker की बात करेंगे, ठीक है, आ, उसमें ऐसे एक mirror यहां पे लगा होता है। ये कौन सा mirror होगा, concave mirror. और अंदर जो चीजें आपको पकानी है वो सारी चीजें इस बॉक्स में रखी जाती है, ठीक है, इस बॉक्स में सारी चीजें रखी जाती है। अब होता क्या है कि जब सनलाइट आता है तो सनलाइट जब इस पे गिरता है तो ये जो सारा सनलाइट है वो कॉन्सेंट्रेट होता है, एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट होता है, और इसकी वजह से क्या होता है कि ये सारा सनलाइट एक ही जगह पे कॉन्सेंट्रेट होने की वजह से ये जो टिफिन है वो हीट हो जाएगा और खाने को जल्दी पका देगा। तो इस तरीके से जो हमारा सोलर फर्नेस या तो फिर solar cooker सेम थिंग से यूज करते हैं। इसको हम यूज करते हैं किस लिए, तो टेम्परेचर बढ़ाने के लिए। तो सोलर रेडिएशंस का यूज करते हैं हम टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, ताकि चीजें पक जाए कुकर में, और अगर फर्नेस है तो वहां पे वो मेल्ट हो जाए। जैसे कि मेटल को मेल्ट करने के लिए हम फर्नेस, फर्नेस को यूज करते हैं। तो इस तरीके से ये सारे यूजेस है concave mirror के। अब देखते हैं convex mirror के यूजेस क्या है। तो convex mirror में हमने देखा था कि जो इमेज होती है हमारी convex mirror में, तो वो इमेज हमारी हमेशा होती है इरेक्टेड, डिमिनिश और वर्चुअल। तीन चीजें होती है, इरेक्टेड, डिमिनिश और वर्चुअल। कल ही हमने, अ, जो, अ, प्रीवियस लेक्चर था हमारा उसमें देखा कि convex mirror जो इमेज फॉर्म करता है वो इरेक्टेड होती है, डिमिनिश होती है और वर्चुअल होती है। अब इसका बेनिफिट क्या है कि, अ, जब भी हम इसको rear view mirror में लगाएंगे व्हीकल में के, तो व्हीकल का जो साइड mirror है उसमें जब लगाएंगे तो हमें जो पीछे का जो सारा, यानी अगर कोई व्हीकल आ रही है कुछ भी है, तो पूरा जो रोड है वो हमें उसमें दिख पाएगा। ठीक है, अब हम इसमें convex mirror यूज कर क्यों करते हैं, क्योंकि भाई हमारी जो इमेज है वो डिमिनिश बन रही है, छोटी बन रही है। इसका मतलब क्या है कि बहुत बड़ा जो, जो रोड है या तो फिर बहुत बड़ी कोई व्हीकल अगर हमारे पीछे है तो उसकी भी इमेज साइड mirror में हमें छोटी दिख पाए। अगर सपोज अगर पीछे ट्रक है और उतना उस ट्रक को हमें देखना है, तो अगर प्लेन mirror लगाएंगे तो ट्रक की साइज का ही प्लेन mirror हमें लगेगा लगभग लगभग। तो इसलिए हम क्या यूज करते हैं, convex mirror. Convex mirror में क्या हो जाता है, बड़ा सा ट्रक एकदम छोटा सा दिखता है, तो साइड mirror भाई हमारा छोटा ही होता है, उसमें बड़ी चीज दिखनी चाहिए, इसलिए हम क्या करते हैं उसको यूज करते हैं। यानी हमारा जो व्यू है पीछे का वाइडर जो फील्ड व्यू है वो हमें मिल जाता है, बड़ी चीजें हम देख सकते हैं इस convex mirror में। दूसरा है कि इमेज इरेक्टेड होने की वजह से भी हमें बेनिफिट है, क्योंकि हम जब आईने में देखेंगे अगर इमेज इन्वर्टेड रहेगी तो सारी ट्रक्स वगैरह सब कुछ उल्टा दिखेगा हमें, वो हमें नहीं चाहिए। हमें कैसी इमेज चाहिए, हमें इरेक्टेड इमेज चाहिए, तो इसलिए इरेक्टेड इमेज। तीसरा है कि इमेज अगर छोटी होगी तो जो फील्ड होगा वो बड़ा होगा, ये तो हमने ऑलरेडी देख लिया। तो ये जो यूज है वो convex mirror का है। convex mirror का दूसरा यूज है कि जो रोड का टर्न होता है उस पे भी convex mirror लगाया जा, लगाया जाता है। अब इसको कैसे, तो सपोज ये एक टर्न, ये रोड है या और यहां पे ये यू टर्न है, ठीक है। तो क्या करेंगे, यहां पे convex mirror को इंस्टॉल कर देंगे। उसकी वजह से क्या होगा कि भाई कोई भी व्हीकल जो इधर से ऐसे जा रही है उसको इस आईने में मालूम पड़ जाएगा, अगर कोई व्हीकल इधर से आ रही है तो पहले ही उसको यहां पे दिख जाएगा इस mirror में। ये जो व्हीकल है उसको इसको इस mirror में दिखेगी और इसको ये वाली व्हीकल इस mirror में दिखेगी, तो दोनों को पहले ही समझ में आ जाएगा, टर्न पे आने से पहले ही दोनों को समझ में आ जाएगा कि भाई आगे से कोई, अ, व्हीकल आ रही है तो ठीक से चलाओ, देख के चलाओ, ठीक है। तो ये भी इसका एक यूज है।
जो थर्ड एंड लास्ट यूज है convex mirror का वो है ATM Machines में। तो ATM Machines में अगर आप गए होगे पैसे लेने के लिए तो वहां पे हमें पिन डालना पड़ता है। तो अगर जब हम पिन डालते हैं तो हो सकता है कि हमारे पीछे का जो बंदा है वो हमारे पिन को देख ले और फिर वो उसको यूज करे बाद में फ्रॉड करने के लिए, पैसे निकालने के लिए। तो इसलिए उसको देखने के लिए कई बार ATM Machines में आगे convex mirror लगा होता है जिसमें हमें, हम देख सकते हैं कि हमारे पीछे से कोई झांक तो नहीं रहा है, ठीक है। तो ये सारे हैं यूजेस किसके, convex mirror के। तो convex mirror के यूजेस देख लिए। अब देखते हैं कि जो concave mirror है उसकी जो focal length है उसको प्रैक्टिकली कैसे मेजर करते हैं, उसको देखेंगे कि focal length यहां पे लिखेंगे how to measure, how to measure focal length of concave mirror. तो भाई हमारा जो concave mirror है उसकी focal length को प्रैक्टिकली कैसे मेजर किया जाता है, तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हमारे पास देखिए ये एक concave mirror है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आ, जो सन रेज है उसको हम यूज करेंगे। तो सन कहां पे है, लगभग लगभग इंफिनिटी पे हमारा सन सिचुएट करता है। वहां से जो रेज निकल रहे हैं वो रेज जब इसके पे फॉल करते हैं तो वो किस तरीके के होते हैं, तो वो लगभग लगभग पैरेलल होते हैं, ठीक है। तो ये तो हमें पता है कि ये जो रेज है वो कैसे होंगे, पैरेलल टू ईच अदर होंगे। और हमने देख लिया जब रे डायग्राम्स हमने देखे पिछले वीडियो में, तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसको देख लीजिए, ठीक है, कि जो इमेजेस बनती है concave mirror में वो कैसे बनती है उसको पहले देख लीजिए। तो ये जो पैरेलल रेज है इसको हम यूज करेंगे। हमें पता है कि अगर कोई भी रेज पैरेलली अगर फॉल करते हैं concave mirror पे तो वो सारे कंबाइन होते हैं। कहां पे कंबाइन होते हैं, तो वो कंबाइन होते हैं उसके फोकल पॉइंट पे। तो ये सारे कंबाइन होंगे कहां पे, फोकल पॉइंट पे कंबाइन होंगे। तो इसको हम थोड़ा सा ऊपर रखेंगे, ठीक है, ताकि उस पर रोशनी गिरे, ये जो रेज है उस पर गिरे। और यहां पे हम रख देंगे स्क्रीन। अब हमें पता है कि concave mirror real image form करता है, तो ये जो बड़ा सा सन है उसकी छोटी सी इमेज यहां पे बनेगी। हम इसको आगे पीछे करेंगे ताकि हमें एकदम शार्प इमेज मिले। तो जहां पे आपको शार्प इमेज मिलेगी, याद रखना, जहां पे आपको शार्प मिले, इमेज मिलेगी वहां पे स्क्रीन को रोक देना। अब ये जो स्क्रीन का डिस्टेंस है और ये मिरर का डिस्टेंस, ये जो है यही है आपकी focal length. तो इस तरीके से आप focal length को मेजर कर सकते हो concave mirror की। आया समझ में? ओके, चलो ठीक है। अब जो इसके न्यूमेरिकल्स है उन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने के लिए आ, हमें कुछ Sign conventions की जरूरत होगी। तो उसके फॉर्मूला देखेंगे। फॉर्मूले से पहले हमें एक कुछ Sign conventions है जो कि यहाँ पे पढ़ने हैं ताकि हम न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर पाए। तो ये जो Sign conventions है, चलो उसको देखते हैं।
तो sign conventions, अब देखिए ये जो हमारा concave mirror है, अच्छा ये कॉनकेव या कॉन्वेक्स कोई भी मिरर हो सकता है, दोनों के लिए Sign conventions कैसे होंगे, सेम ही होंगे। ओके, अब ये है हमारा प्रिंसिपल एक्सिस और ये है फोकस, ये है सेंटर, ये है पोल। ओके, अब देखो साइन कन्वेंशन क्या बोलता है, हमने जैसे कि कल, अ, जो लेक्चर देखा था उसमें भी देखा था हमने कि जो इमेज, जो ऑब्जेक्ट है वो हम इधर प्लेस करते हैं। तो ये है हमारा साइन कन्वेंशन। फर्स्ट साइन कन्वेंशन क्या है कि जो ऑब्जेक्ट है वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में होता है। याद रखो, ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में होता है, ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में होता है। किसके? मिरर के, मिरर के। तो ये मिरर है, concave mirror, उसके हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में कौन होगा? ऑब्जेक्ट होगा। तो ये है हमारा फर्स्ट साइन कन्वेंशन। दूसरा साइन कन्वेंशन हमारा ये है कि जो डिस्टेंसेस है, all the distances to the left hand side of the mirror are taken as negative. तो भाई ये जो डिस्टेंसेस जो सारे मेजर करेंगे आप, ये सारे डिस्टेंसेस कैसे होंगे? निगेटिव। इस साइड में जो भी डिस्टेंसेस आप मेजर करोगे लेफ्ट हैंड साइड में, वो सारे के सारे निगेटिव होंगे। इस साइड में जो भी डिस्टेंसेस मेजर करोगे वो सारे के सारे पॉजिटिव होंगे। तो ये है third convention, first, second and third, ये थर्ड कन्वेंशन है। फोर्थ कन्वेंशन बोलता है कि all the distances measured above the principal axis. तो ये भाई आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस से अबव जो भी डिस्टेंसेस होंगे वो सारे पॉजिटिव होंगे। याद रखना, प्रिंसिपल एक्सिस के अबव जो भी डिस्टेंसेस होंगे वो सारे के सारे पॉजिटिव होंगे, और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जो भी डिस्टेंसेस होंगे वो सारे निगेटिव होंगे। तो these are the five sign convention जिनको आपको फॉलो करना है। पहले तो ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में रखेंगे, ठीक है, तो ऑब्जेक्ट हो गया हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में। दूसरा जो, अ, डिस्टेंसेस है to the left of pole या तो फिर मिरर, मिरर के लेफ्ट हैंड साइड में जो भी डिस्टेंसेस हो गए वो निगेटिव, राइट हैंड साइड में हो गए तो पॉजिटिव, ऊपर हो गए तो पॉजिटिव, नीचे होंगे तो निगेटिव। ये है हमारे साइन कन्वेंशन। अब देखते हैं कि, अ, अ, तीन चीजें अभी और आपको याद रखनी है। पहली तो ये कि जो ऑब्जेक्ट होता है, ये ऑब्जेक्ट का जो भी डिस्टेंस है उसको हम हमेशा यू लेटर से दिखाते हैं। किस लेटर से दिखाते हैं यहाँ पे? यू लेटर। तो जब हम हमारा Mirror formula आएगा तब आपको वो, अ, समझ में आएगा, है ना, वहां पे हम इसको यूज करेंगे। तो जो इमेज का, अ, सॉरी ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, उसको हम हमेशा यू लेटर से दिखाएंगे।
दूसरा, अब अगर सपोज ये उसकी इमेज है, ये आई है, इमेज है, ठीक है, ये ऐसे जाके ये ऐसे बनी है, है ना, तो ये अगर इमेज है तो जो इमेज का डिस्टेंस होगा, इमेज का डिस्टेंस होगा उसको हम हमेशा वी लेटर से दिखाते हैं। तो अगर ये इमेज डिस्टेंस है तो इसको हम वी लेटर से दिखाएंगे और उसको नापेंगे कहां से, तो इमेज का डिस्टेंस है, इसकी पोजीशन है, इसको कहां से नापेंगे, तो पोल से नापेंगे, ठीक है। वैसे ही ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस भी पोल से हम कंसिडर करेंगे, तो पोल से इधर, ये लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है, तो ये यू है और ये क्या है, ये वी है। तो इमेज डिस्टेंस को वी से दिखाएंगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यू से दिखाएंगे। focal length को, focal length ऑलरेडी देख लिया हमने, focal length को एफ लेटर से दिखाएंगे और जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है उसको हम आर लेटर से दिखाएंगे। तो ये चारों लेटर आपको याद रखने हैं, object distance U, image distance V, focal length F और रेडियस ऑफ कर्वेचर आर, ठीक है। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम देखेंगे, साइन कन्वेंशन हमने देख लिया और किसको किस लेटर से लिखा जाता है ये हमने देख लिया। अब यहां पे बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, ये कॉन्सेप्ट है जो आपको याद रखना है। याद रखिए ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपको भूलना नहीं है, क्योंकि सारे जो न्यूमेरिकल्स है उसमें यही कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है, ठीक है। तो ये अगर concave mirror है तो आ, हमने देखा है कि इसका जो फोकस है ना वो इस साइड में होता है, ठीक है। ये concave mirror, ये फोकस है, यानी ये हो गई आपकी focal length, ठीक है। focal length हमेशा स्मॉल लेटर से और जो फोकस है वो कैपिटल लेटर से हम दिखाते हैं, ठीक है। तो ये कैपिटल लेटर से दिखा दिया, ये है हमारी focal length, ठीक है, ये concave mirror के लिए। तो जैसे कि हमने देखा कि जो डिस्टेंस है, distance to the left of pole is always negative. इसका मतलब क्या हुआ कि for concave mirror, concave mirror के लिए जो focal length है वो हमेशा क्या होगी, निगेटिव होगी। यह बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जो आपको याद रखना है। देखो जो focal length है concave mirror की वो हमेशा निगेटिव होगी, क्योंकि भाई focal length तो इसी साइड में होती है, है ना, इसका जो फोकस होता है इस साइड में होता है, इसलिए focal length निगेटिव होगी हमेशा। जबकि अगर हम convex mirror की बात करें तो convex mirror का जो भी फोकल पॉइंट होगा, फोकस होगा, वो इस साइड में होता है और इसकी जो focal length है वो इधर। तो ये हो गया पोल, और यहां से focal length किस साइड में मेजर हो रही है, तो वो राइट हैंड साइड में हो रही है। इसलिए हम यहां पे लिख सकते हैं कि convex mirror की जो focal length होगी वो हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो ये चीज आपको याद रखनी है। इसकी concave mirror की focal length हमेशा निगेटिव होती है और convex mirror की focal length हमेशा पॉजिटिव होती है। अब और एक बात है जो आपको समझनी है कि हम जो ऑब्जेक्ट है उसको हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में रखने वाले हैं, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में होगा और ये हो गया ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट अगर लेफ्ट हैंड साइड में हमेशा रहेगा और ये डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में रहेगा, इसका मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो भी हमेशा निगेटिव होता है। तो चाहे वो concave mirror हो, चाहे वो convex mirror हो, या तो फिर आगे जाके हम लेंस पढ़ेंगे तो लेंस हो, उन सभी में आपको याद रखना है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव होता है। Object distance is always negative, ठीक है। अब इसमें भी एक कंडीशन है कि, अ, अगर दो से ज्यादा लेंस या तो फिर मिरर हम ले तो वहां पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो है वो हमें सोचना पड़ता है कि निगेटिव लेना है कि पॉजिटिव लेना है। लेकिन जनरली जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है यहां पे फॉर the 10th, अगर आप 10th में हो तो इसके लिए जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो हमेशा निगेटिव होगा, ये आपको याद रखना है। तो तीन चीजें हमने यहाँ पे नोट डाउन कर ली। एक तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा निगेटिव होगा, focal length अगर concave mirror है तो वो भी निगेटिव होगी और convex mirror है तो focal length पॉजिटिव होगी, ठीक है। चलो तो अब हम देखते हैं Mirror formula. क्या देखेंगे? चलो अब Mirror formula देखते हैं। Mirror formula, तो जब भी हमें mirrors पे न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं तो Mirror formula हमें बहुत यूज में आता है। यह फॉर्मूला कुछ इस तरीके से दिया है, one by F is equal to one by V plus one by U. अब बच्चों आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि भाई ये जो फॉर्मूला ये कहां से आया, तो इसके लिए एक डेरिवेशन है। अ, तो वो जो डेरिवेशन है जनरली 11 के जो बच्चे हैं, इलेवेंथ में जो होते हैं साइंस में, तो उन बच्चों को यूज में आता है, ठीक है। तो इसका जो, अ, डेरिवेशन है वो मैंने यहाँ पे नहीं दिया, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैं बना के डाल दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल आप सिर्फ उस फॉर्मूले को याद रखिए, मेमोराइज कीजिए। वन बाई एफ, यहाँ पे एफ क्या है, focal length है, वी क्या है, इमेज डिस्टेंस है, और यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। तो ये है हमारा Mirror formula. सिमिलरली एक फॉर्मूला होगा मिरर के लिए magnification का। तो magnification, पहले तो यह समझना होगा कि magnification क्या है। Magnification हम स्मॉल एम लेटर से दिखाते हैं। तो जो magnification है वो क्या होता है, तो magnification का जो फॉर्मूला है वो दिया जाता है, magnification means image distance, image height, image height upon object height.
तो अगर इमेज के हाइट को हम h2 consider करते हैं और ऑब्जेक्ट की हाइट को अगर h1 consider करते हैं तो h2 by h1, h2 by h1 is the magnification. इसके लिए अगर फॉर्मूला चाहिए आपको तो फॉर्मूला भी हम दे सकते हैं, ठीक है। और v और u के, अ, फॉर्म में अगर आपको फॉर्मूला चाहिए तो इसको माइनस v by u इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, where v is the image distance और u is the object distance. तो magnification का ये भी एक फॉर्मूला है, ये भी एक फॉर्मूला, दोनों फॉर्मूले magnification के, ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं मिरर के लिए, ठीक है। मिरर के लिए माइनस we by you, तो ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं यहां से h two by h one is equal to minus v by u. अब ये माइनस we by you कैसे आया magnification का फॉर्मूला, ये तो समझ में आता है कि जो magnification, कितना magnification हुआ कैसे समझ में आएगा, तो इमेज की जो हाइट है उसको अगर हम डिवाइड कर देंगे ऑब्जेक्ट की हाइट से तो हमें कितना मैग्नीफाइड हुआ है, कितनी बड़ी है इमेज, किससे, ऑब्जेक्ट से कितनी बड़ी है इमेज, ये हमें समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेकिन ये जो फॉर्मूला है ये कुछ समझ में नहीं आया कि magnification का formula minus v by u कैसे आया। तो इसके लिए भी जब हम मिरर का जो डेरिवेशन है, मिरर फॉर्मूले का जो डेरिवेशन है उसकी वीडियो जब मैं बनाऊंगा तो आपको इसका भी एक्सप्लेनेशन वहां पे दे दूंगा। फिलहाल तो आप सिर्फ इसको याद रखिए माइनस we by you. तो <clears throat> यहां पे हमने Mirror formula और magnification दोनों के फॉर्मूले देख लिए। अब बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जो आपको यहां पे याद रखनी है magnification के बारे में, जो हमें न्यूमेरिकल्स में बार-बार लगेगी, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि अगर हम कोई भी इमेज मान लो कि वो अगर इमेज रियल है तो real image के लिए जो magnification की वैल्यू होगी वो क्या होगी, यानी पॉजिटिव होगी कि निगेटिव होगी, और वर्चुअल के लिए पॉजिटिव होगी कि निगेटिव। तो इसको थोड़ा सोच, सोचते हैं। देखो ये होता है आपका concave mirror जो कि real image प्रोड्यूस कर सकता है। हमने देखा कि कॉन्वेक्स real image प्रोड्यूस नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ concave mirror जो है वही real image प्रोड्यूस कर सकता है। तो इसके लिए अगर हम देखें तो सपोज ऑब्जेक्ट यहां पे है तो real image फॉर्म हो रही है, यानी क्या हो रहा है, तो हमने कल देखा कि कुछ इस तरीके से हमारी जो इमेज है वो बनी थी। तो यहां पे ये जो इमेज बन रही है ये इमेज इन्वर्टेड इमेज है, ठीक है। तो हमने देखा कल कि real image है यानी इन्वर्टेड इमेज है। इन्वर्टेड इमेज की ये हाइट हो गई आपकी एच टू और ये हाइट है आपके ऑब्जेक्ट की एच वन। तो यहां पे हमें क्लियरली दिख रहा है कि भाई आपका एच टू जो है ना वो निगेटिव है। अब ये इमेज रियल है, रियल है यानी इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है यानी इसका जो हाइट है वो कैसा हो जाएगा, निगेटिव, क्योंकि आप प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे जो भी डिस्टेंसेस मेजर करते हैं वो कैसे होते हैं, निगेटिव। हाउएवर ये जो एच वन है हाइट, अब वो एच वन वो पॉजिटिव ही रहेगा क्योंकि वो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर का डिस्टेंस है according to our sign conventions. तो यहां पे जो magnification होगा वो होगा H2 by H1, यानी ये तो है निगेटिव अपॉन पॉजिटिव वैल्यू। तो ये तो आपको पता ही होगा कि निगेटिव को अगर पॉजिटिव वैल्यू से डिवाइड करते हो तो magnification की जो वैल्यू, ओवरऑल वैल्यू आएगी वो हमेशा निगेटिव ही आएगी, वो हमेशा निगेटिव ही आएगी। सिमिलरली अगर ये virtual image बनाता है तो फिर ये किस तरीके से होगा, ठीक है। अगर ये virtual image बनाता है तो क्या होगा, तो ये concave mirror है, ठीक है, concave mirror है, और अगर फोकस से आगे हम रखते हैं, ये फोकस है, फोकस से आगे रखते हैं तो ये कुछ इस तरीके से जाएगा, ये इस तरीके से। कल पिछले लेक्चर में भी हमने ये डायग्राम देखी थी, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो देख लीजिए, ठीक है। तो ये बन गई हमारी virtual image. अब virtual image क्या होती है, इरेक्टेड होती है। अगर आपकी इमेज वर्चुअल है तो वो इसका मतलब इरेक्टेड भी है। तो इरेक्टेड इमेज के लिए ये जो H2 होगा वो भाई कैसा होगा, तो H2 हो जाएगा पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि वो प्रिंसिपल, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है और ये है आपका ऑब्जेक्ट, तो इसकी जो हाइट है वो भी कैसी होगी, H1, वो भी होगी प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, यानी पॉजिटिव। तो इसका मतलब ये है कि magnification हो गया आपका H2 by H1 is equal to positive by positive. तो ये तो आपको पता है कि पॉजिटिव बाय पॉजिटिव इन दोनों का रेशियो जो है वो पॉजिटिव ही आता है। तो यहां से हमें समझ में आया कि अगर आपकी इमेज वर्चुअल है इसका मतलब वो इरेक्टेड है, इसका मतलब उसका जो magnification है वो पॉजिटिव है। दूसरी चीज हमें समझ में आई, अगर आपकी इमेज रियल है इसका मतलब, अगर इमेज रियल है इसका मतलब है कि इमेज इन्वर्टेड है और जो magnification है वो कैसा है, निगेटिव है। तो ये दो जो चीजें हैं उसको नोट करिए, ये कॉन्सेप्ट है जो न्यूमेरिकल्स में बहुत बार यूज होगा, ठीक है। तो आपको ये दोनों चीजें याद रखनी है। पहली चीज क्या है कि अगर आपकी इमेज वर्चुअल है तो इसका मतलब इमेज इरेक्टेड है, इसका मतलब magnification पॉजिटिव है। अगर आपकी इमेज रियल है इसका मतलब आपकी इमेज इन्वर्टेड है, इसका मतलब magnification निगेटिव है। अगर ये चीजें आपको पता है तो आप न्यूमेरिकल्स आसानी से सॉल्व कर सकते हो।
तो जो अगला लेक्चर होगा हमारा, उस अगले लेक्चर में हम न्यूमेरिकल्स देखेंगे कि न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व किया जाता है, यानी जो क्वेश्चन है उसको पहले समझते कैसे, उससे गिवन डेटा कैसे लिखते हैं और उसके बाद में न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कैसे करते हैं, स्टेप बाय स्टेप हम देखने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप जुड़े रहिए, हर एक लेक्चर को देखिए, कोई लेक्चर मिस नहीं करना है आपको, ठीक है। ओके, चलो थैंक यू, रुकते हैं यहाँ पे। Thank you, thank you very much.